एपिसोड फाइव की स्टार्टिंग में हम हिमे को देख पाते हैं, जो कि Satou से बोलती है, आपका welcome, आप शावर के बाद खाना खाएँगे या फिर मुझे खाएँगे? Satou तो अपने कपड़े बहुत ही जल्दी खोल देता है और बोलता है, मैं आज का ये पूरी रात तुमको देने वाला हूँ। और इसके अगले पल ही हिमे तो पूरी तरीके से नंगी होकर बेड पर लेट जाती है और बहुत ही ज्यादा शर्मा रही होती है। Satou भी उसके पास आता है, लेकिन इसके अगले पल ही हम देख पाते हैं हिमे के जगह तो वहाँ पर नेफ्रिटिस आ जाती है और हिमे तो बाहर बहुत ज्यादा कंफ्यूज होती है और बोलती है, आखिरकार मैं यहाँ पर कैसे आ गई? वहीं पर Satou बोलता है, नेफ्रिटिस चलो शुरू करते हैं। और ये देखकर तो हिमे बहुत ही ज्यादा शॉक्ड होती है और बोलती है, Satou ऐसा नहीं करना। जिसके बाद हम देख पाते हैं हिमे सोकर उठती है और ये सब कुछ तो उसका बस एक सपना होता है। फिर वो सोकर सीधे Satou और बाकी लोगों के पास चली आती है। वहीं पर Satou तो सभी के लिए खाना सर्व कर रहा था और हिमे को भी वो बैठने के लिए बोलता है। जिसके बाद मार्स पूछता है, तो इसके बाद हम कौन से किंगडम में जाने वाले हैं? जवाब में एलाबेस्टर बोलता है, इसके बाद हम किंगडम ऑफ वाटर में जाएंगे। जो सुनकर मार्स बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो जाता है और बोलता है, मैं तो वहाँ पर हमेशा से जाना चाहता था। दूसरी तरफ खाना खाने के बाद नेफ्रिटिस को तो चोट लग जाती है और Satou उसका ध्यान रख रहा होता है। और ये सब कुछ देखकर हिमे अपने मन में सोचती है, अगर देखा जाए तो पिछले कई दिनों से Satou तो सिर्फ नेफ्रिटिस के साथ ही समय बीता रहा है। और ये सब कुछ देखकर वो काफी ज्यादा जेलस होती है और वो Satou से बोलती है, मेरा खाना कहाँ पर है Satou? Satou बोलता है, मैं अभी बिजी हूँ हिमे, तुम खुद ही ले लो ना। जो सुनकर तो हिमे काफी ज्यादा गुस्सा हो जाती है और बोलती है, Satou तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर सकते हो? और उसको गुस्सा होते देखकर तो सभी लोग शॉक्ड होते हैं। तभी हिमे बहुत ही ज्यादा शर्माते हुए वहां से भाग जाती है, लेकिन Satou उसके हाथ को पकड़ लेता है और तभी वहां पर कुछ आने लगता है और वो तो एक बहुत ही बड़ा चलता फिरता मूविंग सिटी है जो कि चल रहा है। उसको देखकर तो एलाबेस्टर काफी ज्यादा खुश होता है और बोलता है, आज का दिन तो हमारा बहुत ही ज्यादा लकी है। और वो बोलता है, ये है द किंगडम ऑफ फायर निदिक्ता, ये कैटफोक नाइट्स की जायंट मूविंग सिटी है। असल में ये एक बहुत ही बड़ा कंट्री है जो कि अपना आप ही मूव कर रहा है। हम लोग इस अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं कर सकते। चलो पहले रिंग ऑफ फायर के प्रिंसेस से रिंग लेकर आए। रिंग ऑफ फायर से रिंग लेने के बाद हम रिंग ऑफ वाटर से रिंग लेंगे। ये सुनने के बाद मार्स तो थोड़ा सा उदास हो जाता है, जो कि Satou नोटिस कर लेता है और अपने मन में बोलता है, मार्स उदास हो गया है, शायद रिंग ऑफ वाटर के किंगडम में मार्स का कोई रिलेटिव हो सकता है। फिर वो बोलता है, लेकिन हम इसके अंदर कैसे जाएंगे? एलाबेस्टर बोलता है, ये तुम मुझ पर छोड़ दो। और फिर वो चिल्लाकर बोलता है, हम इसके अंदर जाना चाहते हैं। इसके बाद तो उस सिटी से एक बहुत ही बड़ा लैडर नीचे आता है और फिर वो लोग उस लैडर पर चढ़ने वाले होते हैं, लेकिन उस लैडर को देखकर तो नेफ्रिटिस बहुत ही ज्यादा डर जाती है क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा ऊंचा होता है और नेफ्रिटिस को ऊंचाई से बहुत ही ज्यादा डर लगता है, जिस वजह से वो बोलती है, आप लोग चले जाइए, मैं यहीं पर ही रह लेती हूँ। लेकिन Satou तो उसको संभालने लगता है, जो देखकर ही मैं जेलस होती है और बोलती है, Satou तुम टेंशन मत करना, नेफ्रिटिस को मैं सही सलामत ऊपर लेकर जाऊंगी। जिसके बाद तो बहुत मुश्किल है और मुशक्कत के बाद नेफ्रिटिस फाइनली ऊपर चढ़ी जाती है। और दूसरी तरफ ऊपर चढ़ने के वक्त तो Satou की नजर किसी और ही जगह पर होता है, वो नजर कहाँ पर है वो तो आप देख ही सकते हो। और ऊपर आने के बाद वो लोग जैसे ही सिटी को देखते हैं वो तो सभी बहुत ही ज्यादा शॉक्ड हो जाते हैं क्योंकि उस सिटी के अंदर सब कुछ बहुत ही ज्यादा खूबसूरत होता है।
और इसको देखकर तो नेप्रिटिस को ज्यादा एक्साइटेड होती है। तभी एलाबेस्टर बताने लगता है, पहले ring king के अर्ली एरा में कैट फोक्स ने अपनी जमीन खो दी, जिसके बाद वो लोग एक मूविंग प्लेटफॉर्म के ऊपर अपना सिटी को बनाए। उसके बाद से ही इनका सिटी खुद ही खुद ट्रैवल करता है। लेकिन ये city one of the strongest city है और यहाँ का जो कैरावेन है वो सबसे ज्यादा सेफेस्ट भी है और यहाँ पर तो तरह तरह के मर्चेंट्स आते हैं। लेकिन जैसे ही एलाबेस्टर का बात वहाँ पर खत्म होता है, उससे पहले तो नेप्रिटिस और हिमे तो कहीं पर चली गई होती है। दूसरी तरफ नेप्रिटिस और हिमे तो किसी और जगह पर घूम रहे थे। नेप्रिटिस तो सब कुछ देखकर बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड होती है क्योंकि वह पहली बार बाहर घूम रही है। लेकिन वो जैसे रियलाइज कर पाती है कि उसके साथ Satou और बाकी लोग तो नहीं है, फिर तो वो बहुत ही ज्यादा डरने लगती है और बोलती है यहाँ पर तो मैं किसी को भी नहीं जानती, और डर के मारे तो वो फिर से वहीं पर ही उल्टी कर देती है। जिसके बाद जो नेप्रिटिस है वो तो हिमे से माफी मांगने लगती है। लेकिन तभी हिमे अपने सामने कैट फोक्स को देख पाती है और वो बोलती है क्या यही कैट फोक्स है, इनके कान तो काफी ज्यादा क्यूट है। नेप्रिटिस डर के मारे बोलती है ये लोग क्यूट नहीं है, इनके अंदर वॉरियर का खून बह रहा है, ये लोग बहुत ही ज्यादा वायलेंस है। बुक में तो मैंने इनके बारे में ऐसा ही पढ़ा है। और अगर देखा जाए तो कैट फोक्स से ज्यादा एल्व्स के कान ज्यादा क्यूट है। तभी एक कैट फोक बोलती है क्या तुम दोनों खो गई हो? हिमे हाँ बोलती है और बोलती है कि हम हमारे दोस्तों से बिछड़ गए हैं। जो सुनकर वो कैट फोक बोलती है अगर तुम लोग खो जाते हो तो तुम दोनों उस अरीना के सामने जाकर वेट कर सकते हो क्योंकि वो एरिया सबसे ज्यादा फेमस एरिया है। दूसरी तरफ तो Satou बहुत ज्यादा घबरा रहा होता है और वो बोलता है हिमे और नेप्रिटिस कहाँ पर चली गई है। एलाबस्टर बोलता है Satou इतना ज्यादा टेंशन मत करो क्योंकि ये city one of the safest city है। तभी मार्स एक कैट फोक से पूछता है क्या आप हमें बता सकते हो कि यहाँ पर रिंग ऑफ फायर की प्रिंसेस कहाँ पर मिलेगी? जो सुनकर एक कैटफोक बोलती है हाँ मैं समझ गई, आप भी उनके साथ ब्लाइंड डेट पर जाना चाहते हो। ब्लाइंड डेट का नाम सुनकर तो वो तीनों को तीनों एकदम दंग रह जाते हैं। दूसरी तरफ हिमे और नेप्रिटिस तो आरीना के साइड में बैठकर खाना खा रहे होते हैं। तभी नेप्रिटिस के गाल पर खाना लग जाने के वजह से हिमे अपने रुमाल से उसको मोच देती है। जो देखने के बाद नेप्रिटिस बोलती है आप तो बिल्कुल Satou जैसी हो, आप भी मुझको उसी की जैसे ख्याल रखते हो, जब भी मैं आपके साथ होती हूँ तो मुझे बहुत ही ज्यादा प्रोटेक्टिव फील होता है। हिमे तो शर्मा जाती है और बोलती है कि कुछ नहीं। नेप्रिटिस और भी बताती है, बोलती है मुझे माफ कर देना क्योंकि मैं आपके और Satou के बीच में आई। हिमे बोलती है अरे तुम चिंता मत करो, मैं माइंड नहीं करती। नेप्रिटिस बोलती है लेकिन इसके बावजूद भी आप जेलस हो है ना? जो सुनकर तो हिमे ब्लश करने लगती है और फिर वो कुछ नहीं बोल पाती। नेप्रिटिस बोलती है मुझे पता है कि आप उससे बहुत ही ज्यादा प्यार करते हो, इससे मैं समझ सकती हूँ कि आप दोनों का प्यार बहुत ही ज्यादा डीप है। और दूसरी तरफ अगर मुझे देखा जाए आप जितना ज्यादा Satou से प्यार करते हो, मैं अभी तक उतना ज्यादा Satou से प्यार नहीं कर पाऊंगी। तभी आरीना से एक आदमी मार खाकर बाहर गिरता है, जिसे देखकर तो सभी लोग बहुत ही ज्यादा शॉक्ड होते हैं और उस बंदे को देखकर तो हिमे और नेप्रिटिस कुछ ज्यादा ही डरने लगती है। तभी वहाँ पर Satou और बाकी सब वहीं पर ही आने लगते हैं और उन्हें देखकर तो हिमे और नेप्रिटिस उनकी तरफ जाते हैं और हिमे Satou के कान पर उस बंदे के बारे में बोलने लगती है, जो सुनकर तो Satou भी बहुत ही ज्यादा चौंक जाता है। तभी वो फोक उन लोगों को रिंग ऑफ फायर के प्रिंसेस के साथ ब्लाइंड डेट के लिए पूछते हैं और वो लोग जैसे ही आते हैं तो वहाँ पर तो वो प्रिंसेस पहले से ही किसी से लड़ रही थी और वो प्रिंसेस तो बस अपने एक ही बार से उस बंदे को मार गिरा देती है, जो देखकर तो Satou एकदम दंग ही रह जाता है। फिर प्रिंसेस बोलती है तो इसके बाद और कौन है? तभी वो Satou के हाथ में रिंग को देखकर पूछती है क्या तुम ही ring king हो? जवाब में Satou हाँ बोलता है। प्रिंसेस बोलती है अगर तुम मेरा हस्बैंड बनना चाहते हो तो तुम्हें मुझसे ज्यादा स्ट्रांग होना पड़ेगा, क्या तुम स्ट्रांग हो? और इसके बाद तो वो Satou के ऊपर अटैक कर देती है। Satou तो उस अटैक को बहुत ही मुश्किल से डॉज कर पाता है, लेकिन इसके अगले पल ही वो प्रिंसेस तो Satou के ऊपर दोबारा अटैक कर देती है, जिस वजह से तो Satou वहीं पर ही बेहोश हो जाता है। फिर प्रिंसेस बोलती है ये तो बहुत ही एक बड़ा डिसअपॉइंटमेंट है, मैं तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हुई थी कि मुझे ring king के साथ फाइट करने का मौका मिलेगा, लेकिन तुम तो बहुत ही ज्यादा कमजोर हो, क्या तुम रिंग की मदद से एबिस किंग को हरा भी पाओगे? अगर तुम रीमैच करना चाहते हो तो फिर से मेरे पास आ सकते हो। और ये बोलने के बाद तो वो वहाँ से चली जाती है। Then अगले सीन में हम Satou को देख पाते हैं जो कि मार्स के साथ ट्रेनिंग कर रहा रहता है। मार्स उसको स्वॉर्डमैनशिप सिखा रहा होता है, लेकिन Satou तो मार्स के ऊपर एक अटैक भी नहीं कर पाता और उनको फाइट करते हुए तो ही मैं देख रही थी। तभी एक कैट फोक आकर उन लोगों को खाने के लिए बुलाता है। इसके अगले पल ही वो सभी ब्रेक लेने लगते हैं और एक साथ खाना खाने लगते हैं और खाना देने वाला बंदा तभी उन लोगों को बोल रहा था कि एक स्ट्रॉन्ग बंदा जो कि रिंग ऑफ फायर के प्रिंसेस को हरा पाएगा वही रिंग ऑफ प्रिंसेस से शादी कर पाएगा। और मुझे नहीं लगता कि हमारे कंट्री के अंदर कोई भी रिंग ऑफ प्रिंसेस के साथ शादी कर पाएगा, क्योंकि हमारा प्रिंसेस तो हमारे कंट्री में सबसे ज्यादा ताकतवर है। इस वजह से हमने दूसरे कंट्री से भी दूसरे रेसेस के लोगों के भी बुलाया, लेकिन वो लोग भी हमारे प्रिंसेस से जीत नहीं पाए। और उनका नाम है ग्रानार्ट निदक्ता, जो कि इस जनरेशन में सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट कैटफोक प्रिंसेस है। जो सुनकर Satou बोलता है क्या मैं उनको सच में हरा पाऊंगा? एलावेस्टर बोलता है अरे तुम चिंता मत करो, दस हजार मैच होने के बाद भी तुम उसे नहीं हरा पाओगे। जो सुनकर Satou चौंक जाता है और बोलता है तो फिर मैं ट्रेनिंग क्यों कर रहा हूँ? एलावेस्टर बोलता है भूलो मत कि तुम्हारे पास अभी भी दो रिंग है। Satou बोलता है लेकिन बैटल के बीच में मैजिक यूज करना ये तो चीटिंग होगा। तभी वो खाना देने वाला बंदा बोलता है नहीं ये चीटिंग नहीं होगा, क्योंकि मैजिक भी तुम्हारे मसल का ही एक कॉम्बैट का हिस्सा है, इस वजह से ये चीटिंग नहीं है। लेकिन मैं तुम लोगों को बता देना चाहता हूँ कि बड़े बड़े मैच भी हमारे प्रिंसेस से जीत नहीं पाए थे। तभी एलावेस्टर बोलता है Satou भूलो मत कि इस रिंग की मैजिक की पावर बहुत ही ज्यादा है। वहीं पर Satou तो स्ट्रॉन्ग बनने के लिए बहुत ही ज्यादा खाना खा रहा होता है और हिनेफ्रिटिस और हिमे तो बस उसी की तरफ ही देखे जा रहे थे। Then अगले सीन में Satou फिर से उस प्रिंसेस का फाइट देखने के लिए आता है, लेकिन वो प्रिंसेस तो उस बंदे को बस एक हिट में मार गिरा देता है, जो देखकर Satou फिर से चौंक जाता है। और फिर वो एक जगह पर बहुत ही ज्यादा उदास होकर बैठा हुआ होता है, लेकिन तभी उसके पास हिमे आती है और वो बोलती है आज तो तुमने बहुत ही ज्यादा ट्रेनिंग किया, क्या तुम्हारा ट्रेनिंग खत्म हो गया है? Satou बोलता है नहीं अभी भी मेरा एक ट्रेनिंग बाकी है। तभी हिमे तो बहुत ही ज्यादा शर्मा रही होती है और बोलती है Satou मेरे गोदी में सो।
फिर Satou उसके गोदी पर सोने लगता है और हिमे बोलती है, तुम बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहे हो, इसलिए ये मेरे तरफ से तुम्हारा एक रिवॉर्ड है। क्या तुम अभी बेहतर महसूस कर रहे हो? Satou बोलता है, अगर तुम मेरे साथ हमेशा ऐसे ही रहोगी तो मैं तो किसी को भी चैलेंज कर सकता हूँ। तभी वहाँ पर नेपटिस उन दोनों को ऐसा देखकर छुप कर उन दोनों को देखने लगती है, जिसके बाद ही मैं Satou को बोलने लगती है, Satou तुम कमजोरी ठीक हो, तुम्हें ताकतवर बनने की कोई भी जरूरत नहीं। जो सुनकर Satou शॉक्ड होता है और बोलता है, मैं हमेशा ऐसा कमजोर नहीं रह सकता। Hime बताने लगती है, तुम पांचों प्रिंसेस से शादी करोगे और उनके रिंग लोगे और तुम उन रिंगों के मैजिक के पावर से लड़ाई करोगे और उस रिंग का पावर डिपेंड करेगा हमारे प्यार के ऊपर और हम हमारा ड्यूटी अच्छी तरीके से निभाएंगे। इस वजह से तुम ताकतवर बनने के लिए अपने आप पर ज्यादा जोर मत डालो। Satou बोलता है, लेकिन इससे तो मैं एक यूजलेस कहलाऊंगा। तभी वहाँ पर अलाबास्टर आता है और बोलता है, Satou अब तुम्हारा ट्रेनिंग का टाइम हो चुका है। फिर Satou बहुत ज़्यादा मोटिवेट हो जाता है और बोलता है, Hime मैं बहुत ही मेहनत करूंगा। और इसके अगले पल ही ट्रेनिंग खत्म होने के बाद वो दोनों तो मसाज सेंटर में आते हैं और वहाँ पर आकर तो Satou चौंक जाता है क्योंकि वहाँ पर लड़कियां मसाज कर रही थी। फिर Satou और मार्स अपने बारी के लिए वहाँ पर थोड़ी देर वेट करते हैं। तभी Satou बोलता है, मार्स अगर तुम ring king होते तो फिर तुम्हें क्या लगता है, क्या तुम रिंग ऑफ फायर की प्रिंसेस को हरा पाते? जवाब में मार्स बोलता है, अगर स्वॉर्ड्समैनशिप के ऊपर देखा जाए तो मैं उसको हरा नहीं पाता। जो सुनकर Satou शॉक्ड होता है और बोलता है, क्या प्रिंसेस इतना ज्यादा ताकतवर है? तभी वहाँ पर एक कैट फोक आती है और बोलती है, आपका बारी आ चुका है, आप अब मैसेज करने वाली है। Satou तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो जाता है और बोलता है, क्या आप मेरे बैक को स्क्रब करोगे? वो कैट फोक बोलती है, आपका बैक स्क्रब कोई और करेगा। Satou तो बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड होता है और बोलता है, मैं रेडी हूँ। लेकिन तभी वहाँ पर एक बहुत ही ज्यादा खतरनाक मस्कुलर बंदा आ जाता है और बोलता है, जेंटलमैन मैं तुम्हारे बैक को स्क्रब करूंगा, तुम चिंता मत करो क्योंकि मैं तुम्हें एकदम चमका दूंगा। Satou तो चौंक जाता है और बोलता है, मुझे बैक स्क्रब नहीं करना। वो कैटफोक बोलती है, आप चिंता मत करिए क्योंकि ये सबसे ज्यादा अच्छा मसाज करता है। और इसके अगले पल ही वो बंदा तो Satou को मैसेज करके वहाँ से चला भी जाता है। लेकिन ठीक तभी वहाँ पर ग्रांड आर्ट आ जाती है, जिसे देखकर Satou थोड़ा सा चौंक जाता है और वो ग्रांड आर्ट बोलती है, तुम सभी आप यहाँ से जा सकती हो क्योंकि मुझे ring king के साथ कुछ इंपॉर्टेंट बात करनी है। और इसके अगले पल ही ग्रांड आंट बोलती है, Satou मैंने तुमको बैटल में हराया, इस वजह से मैं तुमसे एक फेवर चाहती हूँ। फिर वो अपना टावल खोलकर नंगी होकर वहाँ पर लेट जाती है और बोलती है, मैं चाहती हूँ कि मेरे बैग को तुम स्क्रब करो। Satou तो बहुत ही ज्यादा शर्मा रहा होता है और बोलता है, लेकिन मैं तो एक लड़का हूँ। प्रिंसेस बोलती है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि तुम मुझसे फाइट में हारे हो और मैंने तो एक छोटा सा ही फेवर मांगा है। जिसके बाद तो Satou बहुत ही ज्यादा घबराते हुए ग्रानाट के पैर के ऊपर मसाज करने लगता है और अपने मन में बोलता है, इनका स्किन तो काफी ज्यादा स्मूथ है और ऐसा लगता है ये बहुत ही ज्यादा हार्ड वर्क करती है। तभी ग्रानाट बताने लगती है, मैं ब्लाइंड डेट के लिए एकदम टायर्ड हो चुकी हूँ, हर आदमी मुझसे फाइट करता है लेकिन आज तक कोई भी जीत नहीं पाया और ये तो काफी ज्यादा बोरिंग होता जा रहा है। लेकिन तभी तुम यहाँ पर आए और अगर रिंग प्रिंसेस का ड्यूटी है कि ring king को फॉलो करो तो फिर मैं अपना रिंग खुशी खुशी तुम्हें देना चाहती हूँ। Satou तो ये सब कुछ सुनकर काफी ज्यादा शॉक्ड हो जाता है। प्रिंसेस बोलती है, मुझे कोई भी फर्क नहीं पड़ता अगर तुम मुझसे रीमैच करते हो तो।
हम एक एक्ट करेंगे, मैं हारने का नाटक करूंगी जिसे सबको लगेगा कि तुमने मुझे हरा दिया और इस तरीके से सिंपली तुम मुझे तुम्हारा बना सकते हो। Satou तो बहुत ही ज्यादा शॉक्ड होता है। मुझे पता है कि तुम्हारा रियल मकसद है रिंग को लेना, क्या तुम उन रिंग को पहनने के लिए वर्दी भी हो? मैं तुम्हारे साथ कोऑपरेट करने के लिए तैयार हूँ। ये बोलने के बाद वो वहाँ से जाने लगती है, लेकिन Satou तो ये सब कुछ सुनकर बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाता है और बोलता है मुझे तुम्हारी दया की कोई भी जरूरत नहीं, मैं तुम्हारे साथ एक असली फाइट करना चाहता हूँ और तुमको हराकर तुमसे शादी करूंगा। जो सुनकर ग्रानाट हंसती है और बोलती है ठीक है अपना बेस्ट देना। Then अगले सीन में हम Satou को देख पाते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा ट्रेनिंग कर रहा रहता है और अपने मन में बोल रहा होता है आखिरकार मैं स्ट्रॉन्ग कैसे बनूं, मुझे स्ट्रॉन्ग बनना है। और इसी के साथ ही हमारा एपिसोड फाइव खत्म हो जाता है। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।